Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है तेईस अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे करेन्ट अफेयर्स। दोस्तों मैं आपको बता दूं, हमारे कल के करेन्ट अफेयर्स नोट्स के विनर हैं महेंद्र कुमार कोडिया जी। महेंद्र जी, आप हमें free online study point at the rate Gmail पे ईमेल करिए, आपको मैं नोट्स सेंड कर देता हूँ। दोस्तों यदि आपको भी करेन्ट अफेयर्स का नोट्स चाहिए, हैंड रिटन नोट्स चाहिए, तो आप हमारे इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मैं आपसे पाँच करेन्ट अफेयर्स की ईजी क्वेश्चन पूछूँगा, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में विथ डिटेल पूरे यूनिक और बेस्ट आंसर लिखना है, क्योंकि किसी का कॉपी पेस्ट नहीं करना। मैं देख रहा हूँ कई लोग कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, कॉपी पेस्ट नहीं करना है आपको, बेस्ट यूनिक। मैं सभी कमेंट रीड करता हूँ, जिसका भी बेस्ट आंसर रहेगा उसका मैं कल नाम अनाउंसमेंट करूँगा इसी वीडियो में, अपनी कल की चौबीस अक्टूबर के वीडियो में। तो आप वीडियो को रेगुलर देखते रहें, ठीक है। आपको मिल जाएगा करेन्ट अफेयर्स का बेहतरीन नोट्स। चलिए, इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस बनाए उसको आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो लास्ट तक देखना है क्योंकि इस वीडियो में आपसे पाँच सवाल कभी भी पूछ सकता हूँ, ठीक है। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें यदि आपको इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है, और कमेंट ज़रूर किया करें, ठीक है। चलिए, पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी खिताब किस टीम ने जीता है? दोस्तों हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी खिताब जीत लिया है मुंबई ने, ठीक है। आपको बता दें कि मुंबई ने बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में दिल्ली को चार विकेट से हराकर अपना तीसरा विजय हजारे ट्रॉफी खिताब जीता है, ठीक है। यहाँ पे आपको याद रखना है कि बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में मैच खेला गया था, दिल्ली को हराया है, ठीक है, और तीसरा विजय हजारे ट्रॉफी खिताब मुंबई ने जीत लिया है। और दोस्तों मुंबई ने दो हज़ार छह सात में राजस्थान को हराकर ट्रॉफी पर कब्जा किया था। यहाँ पे आपको बता दें कि इसमें जो प्लेयर ऑफ द मैच का पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया आदित्य तारे को किया गया, ठीक है, आदित्य तारे को। दोस्तों यहाँ पे विजय हजारे ट्रॉफी की बात करें तो एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है, तो आपको बता दें कि विजय हजारे ट्रॉफी रणजी ट्रॉफी के रूप में जाना जाता है, जिसे वर्ष दो हज़ार दो तीन में सीमित ओवरों के रूप में शुरू किया गया था, ठीक है। रणजी ट्रॉफी प्लेट में से वह राज्य की टीमों से जुड़े घरेलू प्रतियोगिता है और यह प्रसिद्ध भारतीय क्रिकेटर विजय हजारे के नाम पर है, ठीक है। इसका आयोजक बीसीसीआई है। पहला टूर्नामेंट हुआ था दो हज़ार दो तीन में, तो ये आपको सन याद रखना है, पूछ लेता है। और सबसे सफल टीम जो है तमिलनाडु है, पांच बार ये मैच जीत चुकी है और अभी हाल ही में मुंबई जीते है, दिल्ली को हराकर बेंगलुरु में खेला गया है एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में। ये फैक्ट आपको जरूर याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी खिताब किस टीम ने जीत लिया? मुंबई ने दिल्ली को हराकर। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट से कर तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार चैनल को Subscribe जरूर कर लें दोस्तों, साथ में बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर दें। अगला क्वेश्चन है, नीति व्याख्यान श्रृंखला का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? दोस्तों नीति व्याख्यान श्रृंखला का चौथा संस्करण आयोजित किया गया नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली में, ठीक है। देखिए नीति आयोग ने विज्ञान भवन जो है नई दिल्ली में नीति व्याख्यान श्रृंखला का चौथा संस्करण आयोजित किया है। आपको बता दें कि जो अपने प्राइम मिनिस्टर है मोदी जी ने व्याख्यान श्रृंखला के चौथे संस्करण में भाग लिया, जिसमें मुख्य संबोधन, सूचना संबोधन, और आप जो अध्यक्ष हैं, सह अध्यक्ष संस्थापक जेनसेन हुआंग ने किया है। N V I D I A के जो अध्यक्ष हैं, ठीक है। और आपको बता दें दोस्तों कि नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है? National institution for transforming India. N I T I NITI Aayog का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. NITI Aayog के वर्तमान उपाध्यक्ष है राजीव कुमार। पहले उपाध्यक्ष कौन थे नीति आयोग के? अरविंद पनगड़िया। सीईओ कौन है वर्तमान में? अमिताभ कांत। दोस्तों जो नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है भारत का प्रधानमंत्री होता है, वर्तमान में मोदी जी हैं। नीति आयोग की स्थापना हुई थी एक जनवरी 2015 में योजना आयोग के स्थान पर, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो नीति व्याख्यान श्रृंखला का चौथा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस स्थान पर दशहरा देख रहे लोगों पर ट्रेन चढ़ने के कारण साठ से अधिक लोगों की मौत हो गई है? दोस्तों इसका आपको सबको पता होगा, काफ़ी चर्चित, काफ़ी बड़ा हादसा था ये। राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी अमृतसर में, ठीक है, ऑप्शन डी। दशहरा वाले दिन रावण दहन देख रहे लोगों के पटरी पर रोते हुए ट्रेन निकल गई। इस हादसे में लगभग इकसठ लोगों की जान चली गई, जबकि कई लोग इसमें घायल हुए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अब देख लेते हैं दोस्तों आज के जो पांच सवाल हैं जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है और इससे आपको हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे करेन्ट अफेयर्स के। तो आपको कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर लिखना है, विद डिटेल में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा बैंक भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड बन गया है? ऑप्शन दे रखे हैं, आपको फटाफट पूरे डिटेल के साथ लिखना है। जो भी इसका राइट आंसर आपको लिखना है उसके बारे में पूरी डिटेल लिखना है, यूनिक आंसर। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, हाल ही में एसबीआई का नया प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, प्रबंध निदेशक मैं पूछा हूँ, ठीक है, ना कि चेयरमैन, मैनेजिंग डायरेक्टर यहाँ पे आपको याद रखना है, हाल ही में जिसको नियुक्त किया गया है। एसबीआई के बारे में सारी जानकारी लिखेंगे, जैसा कि मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ। अगला क्वेश्चन है, आपूर्ति मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया था? पूरा डिटेल में लिखेंगे आपूर्ति मोबाइल के बारे में, जिसको भी करेन्ट अफेयर्स का नोट चाहिए। साथ ही भारत के पहले वैश्विक गतिशीलता शिखर सम्मेलन में मूव का उद्घाटन किसने किया है, ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेंगलुरु स्पेस एक्सपो के कौन से संस्करण का गठन हुआ है अभी हाल ही में? तो ये आपको सारे आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है विद डिटेल। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, गोवा से मुंबई के बीच आरंभ किए गए देश के पहले डोमेस्टिक क्रूज का ना, क्या नाम है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी आंग्रिया। देखिए देश के पहले डोमेस्टिक क्रूज आंग्रिया का मुंबई से गोवा रूट पर चलाया जाना निर्धारित किया गया है, ठीक है, आंग्रिया। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने किस देश के साथ दशकों पुरानी इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर फोर्सेस संधि समाप्त करने की घोषणा की गई है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी रूस। अमेरिका के जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने रूस के साथ दशकों पुरानी इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर फोर्सेस संधि समाप्त करने की घोषणा की है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा हाल ही में जल शोधन प्रणाली ओनीर का विकास किया गया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी सी एस I R देखिए, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, भारतीय विश्व विज्ञान अनुसंधान संस्थान, लखनऊ ने ट्रेडमार्क ओनीर के तहत एक अभिनव प्रौद्योगिकी पेयजल कीटाणु शोधक प्रणाली विकसित की है। ठीक है सी एस I R ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश द्वारा बिजली की खपत कम करने के उद्देश्य से कृत्रिम चंद्रमा लॉन्च किए जाने की घोषणा की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, चाइना। ठीक है, देखिए, चीन द्वारा हाल ही में वर्ष 2020 तक अपना कृत्रिम चंद्रमा लॉन्च करने की घोषणा की गई है। चीन का उद्देश्य बिजली की खपत तथा लागत कम करने के लिए कदम उठाया जाएगा। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय पुलिस स्मारक का उद्घाटन किया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, नई दिल्ली में। ठीक है, देखिए, मोदी जी ने इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को पुलिस स्मृति दिवस पर नई दिल्ली में राष्ट्रीय पुलिस मेमोरियल को समर्पित किया है, देश को उद्घाटन किया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने हाल ही में स्पष्ट किया कि लॉन्च के एक माह के भीतर किस योजना का लाभ एक लाख से अधिक लोग उठा चुके हैं? आयुष्मान भारत योजना। ठीक है, ऑप्शन ए राइट है। आयुष्मान भारत योजना आपको पता है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने हाल ही में स्पष्ट किया है लॉन्च के एक माह के भीतर आयुष्मान भारत योजना का लाभ एक लाख से अधिक लोगों उठा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश से आयातित इस्पात की चुनिंदा किस्मों पर पाँच साल के लिए 185.5 डॉलर प्रति टन तक डंपिंग रोधी शुल्क लगाया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी, चाइना। ठीक है, देखिए, भारत ने चीन से आयातित इस्पात की चुनिंदा किस्मों पर पाँच साल के लिए 185.51 डॉलर प्रति टन तक जो है तो डंपिंग रोधी शुल्क लगाया है। अगला प्रश्न है, किस देश के विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने भारतीय मूल की अमेरिकी महिला को ह्यूस्टन में मानव तस्करी से लड़ने में उत्कृष्ट योगदान के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, अमेरिका। अमेरिका के विदेश मंत्री जो है माइक पोम्पियो ने भारतीय मूल की अमेरिकी महिला को ह्यूस्टन में मानव तस्करी से लड़ने में योगदान, उत्कृष्ट योगदान के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी ने 21 अक्टूबर 2018 को डेनमार्क ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला सिंगल्स में रजत पदक जीता है? ऑप्शन दे रखे हैं दोस्तों। राइट आंसर है इसका ऑप्शन है साइना नेहवाल। ठीक है, देखिए, भारतीय शटलर साइना नेहवाल ने डेनमार्क ओपन में रजत पदक जीता है और फाइनल में ताइवान की ताई जऊ इंग को उन्होंने हराया है। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय तेज गेंदबाज ने 20 अक्टूबर 2018 को क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है? प्रवीण कुमार, ऑप्शन बी। ठीक है, भारतीय तेज गेंदबाज जो है दोस्तों क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। प्रवीण कुमार को गेंद को स्विंग करने की उनकी बेहतरीन कला के लिए जाना जाता है। प्रवीण कुमार का क्रिकेट करियर तेरह वर्ष का रहा।
अगला क्वेश्चन, अमेरिका और किस देश ने द्विपक्षीय हवाई अभ्यास कोप इंडिया में जापान को शामिल करने पर सहमति प्रकट की है? राइट आंसर दोस्तों इसका ऑप्शन डी भारत। ठीक है, देखिए अमेरिका और भारत ने द्विपक्षीय हवाई अभ्यास कोप इंडिया जापान को शामिल करने पर सहमति प्रकट की है। अब यह अभ्यास त्रिपक्षीय हो जाएगा। ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन डी इंडिया। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था हाल ही में भारत का सबसे ऊंचा तिरंगा कहाँ फहराया गया है? मुंबई के हज हाउस में। राइट आंसर था, सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख आज का सवाल क्या, आज का क्वेश्चन, बिजली की लागत कम करने के लिए कौन सा देश मानव निर्मित चंद्रमा लॉन्च करने की योजना बना रहा है? ऑप्शन दे रखे हैं आपको, राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना दोस्तों। साथ ही साथ जो मैंने पांच सवाल पूछे हैं करेन्ट अफेयर्स के हैंड रिटन नोट्स के लिए, उसका भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। यदि आपने नहीं देखे वो पांच सवाल तो जरूर देख लें, बहुत इंपॉर्टेंट, आपको हैंड रिटन नोट्स में सेंड कर दूंगा ईमेल के माध्यम से। कल की वीडियो आप जरूर देखें, आप मैं कल की वीडियो में नाम अनाउंसमेंट करूंगा। दोस्तों यदि आपने यहाँ पे कल की वीडियो नहीं देखी है करेन्ट अफेयर्स की तो आप ज़रूर देख लें, बाईस इक्कीस, बाईस अक्टूबर की वीडियो, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।